हेलो my dear student, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग स्टूडेंट अच्छे हैं और अपनी बोर्ड की तैयारी आप लोग अच्छे से कर रहे हैं। My dear student, आज के इस video में हम class 12 sociology के 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर आए हैं, जो बार-बार पूछे जाने वाला प्रश्न है और ख़ासकर 50 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न है। हम आपको प्रश्न भी बताएंगे और उसका उत्तर भी देंगे, क्योंकि इस बार आपके बोर्ड एग्जाम में जो 10 नंबर है आपके बहुविकल्पीय में बिल्कुल पक्का हो जाएगा। अब की बार हमारा जो Sociology का टारगेट है, याद रखिएगा स्टूडेंट, 95% पार का टारगेट है, क्योंकि Sociology में हमें 95% लाना है। तो जितने भी स्टूडेंट class 12 sociology के स्टूडेंट हैं, सबसे पहले video को लाइक कर दीजिए और चैनल पर आप लोग नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं और आज का ये इंपॉर्टेंट video आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए, सबसे पहला क्या प्रश्न पूछा गया है, समाज क्या है। पूरे बुक के हर एक चैप्टर से लिए गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहला प्रश्न क्या पूछा गया है, समाज क्या है। याद रखिएगा, इनमें से आपका अमूर्त हो जाएगा, समाज जो है अमूर्त है। दूसरा प्रश्न देखिए, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत निम्नलिखित में से कितना है। यानी याद रखिएगा 2011 की जनगणना के अनुसार आपको बताना है। तो इनमें जो नगरीय जनसंख्या की बात हो रही है स्टूडेंट, तो कितना प्रतिशत था। तो यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं चारों में से आपको बताना है। देखिए, ये सारे क्वेश्चंस को स्टूडेंट आप लोग टेस्ट के रूप में भी ले सकते हैं। आप लोगों ने क्या है Sociology की तैयारी कर ली है और आपको पता नहीं है कि मैं टेस्ट किस तरह से लूँ, तो इन सभी प्रश्नों का आप आंसर बता दीजिए। आपने तैयारी की है तो इसका आंसर बतीजिए, बता दीजिए सटीक रूप से, ईमानदारी से। कमेंट में हमें पूरे क्या है पूरा कैलकुलेशन कीजिए, क्योंकि 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो पचासों का आप आंसर हमें बताइए ईमानदारी से। उसका आंसर बताने के बाद में आप हमें कमेंट में बताइए कि सर हमें इतने प्रश्न का आंसर पता है। उसी प्रकार से जो हम आप लोगों की तैयारी करा सकते हैं। तो यहाँ पर जो दूसरा प्रश्न पूछा गया है, इनमें से आपका बी हो जाएगा। देखिए, इकतीस दशमलव अस्सी परसेंट, इकतीस पॉइंट एट्टी परसेंट आपका हो जाएगा नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत, जो कि 2011 की जनगणना के अनुसार हुआ था। उसके बाद में देखिए तीसरा प्रश्न क्या पूछा गया है, जनसंख्या के प्राकृतिक निरोध के सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन के थ्रू आपका इसी तरीके से प्रश्न बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे और आप लोगों को भी पता होगा, आपने हाई स्कूल का पेपर दिया होगा तो उसमें पता होगा आपको जो शुरुआत होती है आपकी कॉपी की बहुविकल्पीय प्रश्नों से ही शुरुआत होती है। तो उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, जो अहम रोल निभाता है वो आपका बहुविकल्पीय प्रश्न है। तो इसको आप पहले सुधार कर लीजिए, क्योंकि एग्जामिनर क्या है इसी को सबसे पहले चेक करता है और इसी में यदि आपने गड़बड़ कर दिया तो वहाँ पर आपका नंबर कट सकता है। तो सबसे पहले अब मैं जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न बता रहा हूँ उसको आप तैयार कर लीजिए, उसको याद कर लीजिए, फिर आप सारी चीज़ों को याद कीजिएगा। तो जो तीसरा प्रश्न है कि जनसंख्या के प्राकृतिक निरोध में सिद्धांत के जो प्रवर्तक हैं वो आपके माल्थस जी हो जाएंगे।
याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। देखिए यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न पूछा गया है चौथा, जाति का संबंध है किस क्षेत्र से है? जन्म से है, कर्म से है, पारिस्थितिक से है या वर्ग से है? तो जो जाति का संबंध है स्टूडेंट, हमने काफ़ी बार बताया है, आप हमारे लेजेंड स्टूडेंट हैं। इस प्रश्न का आंसर आप हमारे बताने से पहले कमेंट में बता दीजिए, क्योंकि इन्हीं चार में से आपका एक ऑप्शन हो जाएगा। क्योंकि जो जाति का संबंध है यानी कास्ट का जो स्टूडेंट संबंध है वो आपका जन्म से होता है। जिस जन्म में आप, जैसे जिस कास्ट में आप पैदा होते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र या वैश्य, तो जिस जाति में आप पैदा होते हैं तो वो जन्म से ही निर्धारित हो जाता है, ना कि कर्म या वर्ग या पारिस्थितिक से। वहाँ पर आपका जन्म से निर्धारण हो जाता है कि आप ब्रह्म क्या है, ब्राह्मण जाति में पैदा हुए हैं, क्षत्रिय जाति में पैदा हुए हैं, तो वो आपका जन्म से निर्धारित होता है। तो चौथे का आपका ए सही विकल्प है। पांचवा प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सामाजिक संस्था का उदाहरण नहीं है? इनमें से आपका समसमूह हो जाएगा, विवाह हो जाएगा, नातेदारी हो जाएगा या परिवार हो जाएगा। क्या है यहाँ पर बात क्या हो रही है? यहाँ पर देखिए स्टूडेंट कि निम्न में से सामाजिक क्या है संस्था का उदाहरण नहीं है, तो यहाँ पर आपका विकल्प जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा, समसमूह हो जाएगा, सही ऑप्शन। छः नंबर प्रश्न देखिए, जनजातियों को पिछड़े हिंदू किसने कहा है? देखिए स्टूडेंट, आज का जो video है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको लिखने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगा है, तो प्लीज़ video को स्टूडेंट लाइक कीजिए, शेयर करके दोस्तों के साथ उनको भी हेल्प कीजिए। जितने भी स्टूडेंट आपके साथ में पढ़ रहे हो, आपके भाई बहन, आपके दोस्त, आपके फ्रेंड हैं, उनको ये video ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी हेल्प हो सके बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि हम आर्ट्स के जितने भी स्टूडेंट हैं हर एक सब्जेक्ट की तैयारी इस चैनल पर करा रहे हैं। और अभी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बोर्ड की तैयारी हम इस समय क्या है हर एक स्टूडेंट को 95% का टारगेट हम फिक्स कर रहे हैं। तो देखिए छः नंबर जो प्रश्न है, जनजातियों को पिछड़े हिंदू किसने कहा है? G S Ghurye, S C Dubey, S G Rai या जे एस हेंटन। तो यहाँ पर आपका जो जी एस घुरिये हो जाएंगे, जो कि पिछड़े हिंदू किसने कहा है? जी एस घुरिये ने। सो, उसके बाद में देखिए सातवां प्रश्न क्या पूछा गया है, यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में कौन सी, निम्नलिखित में कौन सी जनजातीय समाज की प्रमुख विशेषता है? विज्ञान है, तकनीकी है, शिक्षा है या सामान्य भाषा है? तो इनमें से आपका जो सही विकल्प हो जाएगा स्टूडेंट, सामान्य भाषा हो जाएगा, जो कि क्या है, जनजातीय समाज में ये प्रमुख विशेषता है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए आठवां प्रश्न देखिए, कास्ट एंड, आठवां प्रश्न क्या पूछा गया है, कास्ट एंड कैपिटलिज्म एंड क्या है, capitalism in colonial India, colonial India किसकी रचना है? रूडनर की, एल्फ्रेड गेल की, मार्क्स की या मैक्स वेबर की? तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो रूडनर हो जाएंगे, याद रखिएगा रूडनर हो जाएंगे, जो कि ये पुस्तक लिखी है। देखिए बो-, बोर्ड एग्जाम में पुस्तक जो आपका Sociology है इसमें आपका याद रखिएगा, इसमें आपका 10 प्रश्न ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, तो 10 में से आपको 3 प्रश्न क्या है आपकी पुस्तक से रिलेटेड देखने को मिल जाएगा। और आपने video नहीं देखा है Sociology में आपकी पुस्तक के नाम, जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है कि caste and capitalism in colonial जो पुस्तक है ये पुस्तक का नाम है, तो ये किसकी रचना है या पुस्तक किसने लिखी है, तो ये आपका ज़्यादा बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा। तो इसका हमने एक सेपरेट video बना दिया है, चैनल पर मिल जाएगा, नहीं तो आप सर्च कीजिए क्या है class 12 sociology important क्या है बुक और उसके क्या लेखक का नाम बाई Shivam Study Knowledge, आपको क्या है मिल जाएगा video, जाकर देख लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए एक एक नंबर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। ज़्यादा से ज़्यादा आप इंपॉर्टेंट क्या है क्वेश्चनों को तैयार कीजिए, इंपॉर्टेंट आप क्वेश्चन को तैयार करे रहेंगे तो उतना ही आपके लिए बेटर होगा। नाइन्थ नंबर प्रश्न देखिए, किसने पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को श्रम के शोषण पर आधारित माना है? किसने पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है इसको श्रम के शोषण पर आधारित माना है? तो किसने माना है? चार ऑप्शन है, इनमें से आपका सही विकल्प जो हो जाएगा या सही ऑप्शन जो हो जाएगा ये आपका हो जाएगा कार्ल मार्क्स। देखिए स्टूडेंट आपके लिए एक video में सरप्राइज भी है, तो video को लास्ट तक देखिएगा। देखिए काफ़ी स्टूडेंट video को छोड़कर चले भी गए होंगे, लेकिन आपको देखना है क्योंकि ये सारे क्वेश्चन काफ़ी रिसर्च और काफ़ी मेहनत से आए हैं। 10 नंबर क्वेश्चन देखिए, अन्यथा, अन्यथा सक्षम वर्ग, अन्यथा सक्षम वर्ग की विषमता एवं बहिष्कार के लिए जिम्मेदार कौन है? आपके ऑप्शन में है सामाजिक व्यवस्था व दृष्टिकोण, उनकी किस्मत, उनकी अपनी स्थिति या उनका वर्ग भेद। तो जो 10 नंबर है इनमें से आपका ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा? सामाजिक व्यवस्था व दृष्टिकोण हो जाएगा सही। 10 नंबर प्रश्न का A right answer. B number देखिए, देखिए 11 नंबर प्रश्न क्या है, राज्य क्या है? राज्य क्या है? एक समूह है, एक संस्था है, एक समुदाय है, एक समिति है। आपके पास चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन में से आपका सही जो ऑप्शन हो जाएगा वो डी हो जाएगा, एक समिति हो जाएगा। देखिए आप इसको क्या है टेस्ट के रूप में लेते रहिए और सारे का आप नोट करना चाहें कॉपी में तिल्लुक भी सकते हैं, नहीं तो आप बुक में टिक भी लगा सकते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है और आपकी बुक से ही पूछा जाएगा, कोई बाहरी प्रश्न तो पूछा नहीं जाएगा। 12 नंबर प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन भारत, कौन भारत में राष्ट्रीय एकीकरण की प्रमुख बाधा है? विज्ञान है, तकनीकी है, सांप्रदायिकता है या कृषि है? तो बताइए कौन हो जाएगा आपका। तो यहाँ पर आपका जो सांप्रदायिकता हो जाएगा वो भारत में राष्ट्रीय एकीकरण की प्रमुख बाधा यही है। क्या है? सांप्रदायिकता। अगला प्रश्न देखिए, देखिए क्या है, तेरह नंबर प्रश्न देखिए, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ था? सूचना जो है इसका अधिकार जो अधिनियम है कब पारित हुआ था? देखिए ए है पंद्रह जून दो हज़ार पाँच, तेरह अक्टूबर दो हज़ार पाँच, पंद्रह सितंबर दो हज़ार पाँच या तेरह मार्च दो हज़ार पाँच। तो जो सूचना का अधिकार जो अधिनियम पारित हुआ था वो आपका कब हुआ था? वो आपका हुआ था पंद्रह जून दो हज़ार पाँच को। चौदह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, निम्नलिखित में कौन राष्ट्रवाद के उदय में घनिष्ठ रूप से संबंध है? आपके ऑप्शन में है ए राष्ट्र राज्य, स्वतंत्रता, संप्रभुता या पंथ निरपेक्षता। तो बताइए क्या हो जाएगा इनमें से? आपका ए हो जाएगा, क्या हो जाएगा? राष्ट्र राज्य हो जाएगा, जो कि राष्ट्रवाद के उदय में घनिष्ठ रूप से संबंध है। देखिए स्टूडेंट, हमने सरप्राइज भी आपको बताया था, तो सरप्राइज आपको video में ही पता चलेगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सरप्राइज है आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए, वो क्या है, टर्निंग पॉइंट भी है। तो देखिए यहाँ पर पंद्रह नंबर प्रश्न, मैनचेस्टर प्रतियोगिता का संबंध किस उत्पाद से है? कपास से है, जूट से है, रेशम से या रबर से? तो यहाँ पर आपका कपास हो जाएगा, जो कि पंद्रह नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न देखिए क्या है, सामाजिक परिवर्तन एक सीधी रेखा में होता है, ये किस सिद्धांत की अवधारणा है? जो सामाजिक परिवर्तन है ये एक क्या है, सीधी रेखा में होता है, ये किस सिद्धांत का क्या है, अवधारणा है? तो वो आपका क्या है, रेखीय का है शायद, क्या है, रेखीय आपका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। सत्रह नंबर प्रश्न देखिए, सामाजिक परिवर्तन, यहाँ पर देखिए सत्रह नंबर प्रश्न, सामाजिक परिवर्तन के सांस्कृतिक कारकों का समर्थक कौन है? ए है आपका कार्ल मार्क्स, सोरोकिन और वेलन, क्या है, वेल वेलन वेबर। तो सत्रह जो है आपका, इनमें से आपका फिलहाल डी राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन इसको हमने जब गूगल पर सर्च किया था स्टूडेंट, तो कहाँ वहाँ पर आपको सोरोकिन बता रहा था, क्या बता रहा था, सोरोकिन बता रहा था। लेकिन जो बुक के हिसाब से आंसर माना जाए तो वो आपका बेबर बता रहा था। तो देखिए हमने क्या है, क्या है, मैं स्टूडेंट याद रखिएगा, मैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ तो इसको एक बार मैं क्या है सर्च करता हूँ गूगल पर भी, क्योंकि आपका एक एक नंबर हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा मायने है, काफ़ी ज़्यादा कीमती है। इसलिए स्टूडेंट, क्योंकि आपका एक भी नंबर गलत नहीं होना चाहिए बोर्ड एग्जाम में, क्योंकि एक नंबर से क्या है काफ़ी बच्चे फेल भी हो जाते हैं, एक नंबर से टॉपर रह जाते हैं, एक नंबर से फर्स्ट डिवीज़न से रह जाते हैं। तो एक नंबर आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक एक नंबर तैयार कराना ज़रूरी है। और देखिए क्या है, कभी बार जो आपके बुक या क्वेश्चन बैंक में होता है उसका जो ऑप्शन होता है वो गलत होता है, तो हम क्या है तसल्ली के लिए एक बार क्या है गूगल पर सर्च कर लेते हैं कि जो इसका प्रश्न का आंसर है वो सही है या गलत है। तो वहाँ पर क्या है सोरोकिन बता रहा था वहाँ, और जो बुक में वेबर बता रहा था, तो दोनों में से जो आपको सटीक लगे वो उसका आंसर आप क्या है लिख लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए अट्ठारह नंबर प्रश्न देखिए, अठहत्तरवें तथा चौहत्तरवें संवैधानिक क्या है, संवैधानिक संशोधनों द्वारा ग्राम पंचायतों में महिलाओं को कितना आरक्षण प्रदान किया गया है? ए है आपका आधा, क्या है वन पॉइंट टू या दो तिहाई, उसके बाद में एक तिहाई या एक चौथाई। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप पहले प्रश्न को पढ़िए। अठहत्तरवें तथा चौहत्तरवें संवैधानिक संशोधनों में जो ग्राम पंचायतों हैं इसमें महिलाओं को, यानी ग्राम जो पंचायत हैं इसमें जो महिलाओं को कितना आरक्षण प्राप्त है इसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न, किस वर्ष में पंचायती राज को संवैधानिक परिस्थिति प्रदान की गई? उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरानवे, दो हज़ार में या दो हज़ार पाँच में। तो जो भी प्रश्न का आंसर आपको पता है उसको आप बिना हिचकिचाए कमेंट में बता दीजिए। क्या है, हमें आप लोगों की तैयारी को परखना है कि आपने कितनी प्रकार से क्या है तैयारी की है। तो यहाँ पर आपका फिलहाल ए हो जाएगा राइट आंसर, उन्नीस सौ तिरानवे हो जाएगा, जो कि सही क्या है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है, बीस नंबर प्रश्न देखिए, बीस नंबर, वो क्या क्या है, वो का ओका ओका लिगास और लिंगायत जाति कहाँ पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में, पश्चिम बंगाल में। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका कर्नाटक हो जाएगा, जो कि बीस नंबर का सी राइट आंसर है। इक्कीस नंबर प्रश्न देखिए क्या है, हरित क्रांति का मुख्य कारक है। जो हरित क्रांति है इसका जो मुख्य कारक क्या है या कार्य क्या है? ए है आपका उपजाऊ भूमि, बी है वर्षा, सी है शिक्षा या डी रासायनिक खाद और बीज। तो जो हरित क्रांति का मुख्य कारक है वो आपका डी हो जाएगा, रासायनिक खाद और बीज हो जाएगा, जो कि यही कारक है। बाईस नंबर प्रश्न देखिए, एन इंडियन विलेज पुस्तक किसने लिखी है? देखिए हमने आपको बताया था पुस्तक का नाम आपका सबसे ज़्यादा पूछा जाता है सोशियोलॉजी में। तो यहाँ पर भी बाईस नंबर प्रश्न में भी पूछा गया है कि एन इंडियन विलेज पुस्तक नामक क्या है या पुस्तक किसने लिखी है। तो यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं चारों में से आपका एक राइट आंसर हो जाएगा। तो इनमें से आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा क्या हो जाएगा सी राइट आंसर। यहाँ पर देखिए एस सी दुबे हो जाएंगे, जो कि एन इंडियन विलेज पुस्तक इन्होंने ही लिखा है। अगला प्रश्न देखते हैं, देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तेईस नंबर है, देखिए भारत में सर्वाधिक जनसंख्या की जीविका का आधार क्षेत्र है। जो भारत में सर्वाधिक जो जनसंख्या है इसके जो जीविका का आधार क्षेत्र क्या है? कृषि है, उद्योग है, सेवा है या खेलकूद है। बताइए क्या है। यहाँ पर फिलहाल जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका कृषि हो जाएगा, जो कि जो सर्वाधिक जनसंख्या है, जो ग्रामीण क्षेत्र की जो जनसंख्या है वो सबसे ज़्यादा जो आधारित है या सर्वाधिक जनसंख्या की जीविका का जो आधार है वो कृषि है। चौबीस नंबर प्रश्न देखिए, भारत में निर्धनता का प्रमुख कारक क्या है? विकसित कृषि है, विकसित उद्योग है या विकसित व्यापार या रोजगार परक शिक्षा का अभाव।
तो यहाँ पर जो आपका डी हो जाएगा राइट आंसर, यहाँ पर याद रखिएगा, रोजगार परक शिक्षा का अभाव हो जाएगा। लेकिन इसको जो हमने सर्च किया था तो भारत में निर्धनता का जो प्रमुख कारक बता रहा था वो दो कारक बता रहा था। एक आपका अशिक्षा बता रहा था, दूसरा आपका जनसंख्या क्या है, अत्यधिक जनसंख्या बता रहा था, जनसंख्या वृद्धि भी कह सकते हैं। तो ये भारत में जनसंख्या का निर्धनता का प्रमुख कारक गूगल पर बता रहा था, जो कि अशिक्षा और बढ़ती हुई जनसंख्या है, लेकिन बुक में यही आपका बता रहा था, यानी डी राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न देखिए, कौन सी नगरीय समुदाय की प्रमुख विशेषता है? ए आपका उद्योग एवं व्यापार, बी कृषि, सी आपका अशिक्षा या डी कम जनसंख्या। तो जो आपका नगरीय समुदाय की जो प्रमुख विशेषता, यानी आपको विशेषता बतानी हो जो कि नगरीय की है, यहाँ पर क्या बताएगा, ग्रामीण की तो कृषि हो जाएगी, तो यहाँ पर जो आपका सही विकल्प हो जाएगा वो आपका उद्योग एवं व्यापार हो जाएगा, क्योंकि जो ग्रामीण जनसंख्या है या ग्रामीण समुदाय के लोग हों वो उद्योग एवं व्यापार में संतुष्टि रखते हैं और व्यापार करने को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। लेकिन जो ग्रामीण के हैं वो कृषि पर आधारित रहते हैं, कृषि ही उनकी क्या है, एक प्रकार से जीविका का आधार है। छब्बीस नंबर प्रश्न देखिए, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत में कितने रेडियो स्टेशन थे? ये सारे प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप लोग तैयार कर लीजिए। और आपके बोर्ड एग्जाम में दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी दस बहुविकल्पीय प्रश्न होते हैं, तो दस प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। और हमने काफ़ी बार बताया है आप लोगों को कि first impression is the last impression, तो फर्स्ट इंप्रेशन को एग्जामिनर को आपको खुश करना है, नहीं तो आपको बाद में क्या है पछताना पड़ेगा। तो फर्स्ट इंप्रेशन में ही एग्जामिनर को इम्प्रेस कर दीजिए। और देखिए स्टूडेंट, हमने आपको एक बताया था कि खुशखबरी है video में, तो खुशखबरी क्या है, देखिए इस जो मैं आपको ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बता रहा हूँ इसको मैं आपको पीडीएफ दूंगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। क्या दूंगा मैं? पीडीएफ दूंगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको पीडीएफ दूंगा। तो पीडीएफ के लिए आपको करना क्या है, ये पीडीएफ आपको ऐसे तो मिलेगा नहीं, video को आप लास्ट तक दे-, जरूर देखिए। और पीडीएफ के लिए मैं आपको एक क्या है, पीडीएफ में लॉक लगा होगा, तो वहाँ पर आपको हमारे चैनल का नाम डाल देना है, Shivam Study Knowledge डाल देंगे, वहाँ पर वो पीडीएफ खुल जाएगा और उस पीडीएफ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिएगा। फिलहाल आप आज की video को पूरा देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट video है, फिर सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। और यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो फ्री में पीडीएफ मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पर आप हमें मैसेज कीजिएगा कि सर हमें इसका पीडीएफ चाहिए, आप हमें दीजिए, हमने video देखा है पूरा, हम आपको फ्री में दे देंगे। तो यहाँ पर छब्बीस नंबर जो प्रश्न है वहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, छः हो जाएगा, क्योंकि जो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय जो भारत में रेडियो स्टेशन थे वो छः ही थे। कितने थे? छः ही थे। सत्ताईस नंबर प्रश्न देखिए क्या है, देखिए the Pioneer नामक समाचार पत्र का प्रकाशन सर्वप्रथम किस शहर में किया गया? ए आपका कोलकाता है, बी इलाहाबाद, सी मद्रास या डी लाहौर। तो बताइए क्या हो जाएगा राइट आंसर। इनमें से आपका इलाहाबाद हो जाएगा, जो कि क्या है, the Pioneer नामक समाचार पत्र कहाँ सर्वप्रथम किस शहर में क्या है इलाहाबाद जो हो जाएगा। सर्वप्रथम किस शहर में किया गया, तो वो आपका इलाहाबाद हो जाएगा। उसके बाद में देखिए अगला प्रश्न 28 नंबर प्रश्न देखिए क्या है, मजदूर संघ ब्रैकेट में आप देखिए क्या है, ट्रेड यूनियन की स्थापना किसने की। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये आपको वीवीआई भी कह सकते हैं, ये काफ़ी बार पूछा गया आपका बोर्ड एग्जाम में। तो यहाँ पर जो ट्रेड यूनियन क्या है, ट्रेड यूनियन जो है मजदूर संघ, इसकी जो स्थापना की थी यहाँ पर फिलहाल जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, बीपी वाडिया हो जाएगा। लेकिन गूगल पर ये आपका क्या है, दंदोपत क्या है, दं दत्तोपंत डे ठेकड़ी क्या है, ठेकड़ी, हाँ दंडोपत ठेकड़ी बता रहा था गूगल पर। बुक के हिसाब से वो आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, लेकिन गूगल पर कुछ और ही बता रहा था। तो 28 नंबर प्रश्न का फिलहाल यही राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, देखिए अगला प्रश्न है आपका 29 नंबर, चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? ए आपका महात्मा गांधी, राजेंद्र प्रसाद, राम शुक्ल शुक्ल, राम कुमार शुक्ल या जयप्रकाश नारायण। तो सभी को पता होगा, बहुत ही आसान प्रश्न है और इसको हमने काफ़ी बार आप लोगों को बताया भी है। यहाँ पर आपके गांधी जी हो जाएंगे। उसके बाद में देखिए 30 नंबर प्रश्न, चंपारण सत्याग्रह कहाँ हुआ था? बिहार में हुआ था, गुजरात में, उत्तर प्रदेश या महाराष्ट्र में? तो भैया जो बिहार में, बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट है चंपारण, तो वहीं में आपका ये चंपारण सत्याग्रह हुआ था बिहार में, याद रखिएगा। 30 का ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, सारा प्रश्न इंपॉर्टेंट है और स्टूडेंट यदि आप ईमानदारी से प्रश्नों का आंसर दे लिए दे रहे हैं तो आप क्या है पूरा क्वेश्चन का आंसर हमें बताइए ईमानदारी से। फिर उसके बाद में क्या है, ईमानदारी से बताने के बाद में इसके कमेंट के नीचे आप हमें बताइए कि सर 50 में से हमारा इतना क्वेश्चन जो है सही गया है। फिर उसी प्रकार से हम आप लोगों की सोशियोलॉजी की तैयारी कराएंगे और 95% हमारा टारगेट है इस बार का। तो जितने भी स्टूडेंट को अचीव करना है अभी से मेहनत में लग जाइए। और मैं जितने भी इम्पोर्टेंट खासकर जो सोशियोलॉजी में लाता हूँ उसको आप वीडियो को पूरा देखिए, क्या है पूरा देखिए, उसको इम्प्लीमेंट कीजिए। ये नहीं कि आप भैया देखिए इधर देखिए उधर आपका क्या है वो मिट गया, उसको आप कॉपी में लिखिए, तैयार कर लीजिए, याद कर लीजिए। जितना ज़्यादा याद करे रहेंगे उतना ही आपके बोर्ड के लिए बेटर होगा। उसके बाद में देखिए 31 नंबर प्रश्न, समाजशास्त्र आपकी व्यक्तिगत परेशानियों एवं सामाजिक मुद्दों के बीच की श्रृंखला एवं संबंधों को उजागर करने में सहायक है। ये विचार किस क्या है समाजशास्त्री ने दिया है? ये जो विचार है ये किस समाजशास्त्री ने दिया है? ए के देसाई या बी बेंजामिन वाइल्ड या सी सी राइट मिल्स या डी माल्थस मिल्स।
तो यहाँ पर जो आपका 31 नंबर प्रश्न है कि समाजशास्त्र, देखिए बड़ा भी प्रश्न बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा। काफ़ी स्टूडेंट सोच रहे होंगे कि इतना बड़ा प्रश्न कहाँ आ गया, ये तो कुछ भी नहीं है आपका, इससे भी बड़ा पूछा जा सकता है। बस आपको क्या है, प्रश्नों को देखकर घबराना नहीं है। तो यहाँ पर समाजशास्त्र आपकी जो व्यक्तिगत परेशानियों एवं सामाजिक मुद्दों के बीच की श्रृंखला एवं संबंधों को उजागर करने में सहायक है। ये विचार किस समाजशास्त्री ने दिया है? एक प्रकार से ये विचार दिया है समाजशास्त्री ने, तो वो आपका सी राइट मिल्स जी हो जाएंगे, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में देखिए यहाँ पर देखिए क्या है, 32 नंबर प्रश्न देखिए, जनजाति है क्या है, आंशिक समाज या आंशिक संस्कृति, संपूर्ण एवं आंशिक समाज या संपूर्ण समाज। तो जो जनजाति है क्या हो जाएगा, संपूर्ण समाज हो जाएगा, वो जनजाति है। 33 नंबर प्रश्न देखिए, सत्यशोधक समाज की स्थापना कब हुई? जो आपका सत्यशोधक समाज है इसकी जो स्थापना हुई ये कब हुई? 1870 में, 1873 में, 1875 में या अठारह सतहत्तर में, 1877 में। तो यहाँ पर फिलहाल जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो 1873 हो जाएगा, जो कि सत्यशोधक समाज की स्थापना यही सन में हुई थी। अगला प्रश्न देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए 34 नंबर प्रश्न, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में भारत के कौन सा स्थान है? देखिए सभी को पता होगा विश्व में भारत का कौन सा स्थान है जो जो जनसंख्या के मामलों में है। तो यहाँ पर आपका फिलहाल बी राइट आंसर हो जाएगा, लेकिन प्रेजेंट टाइम की बात हो की जाए तो भारत नंबर 1 पर है, क्योंकि कुछ ही अभी कुछ ही महीने हुए हैं भारत को क्या है, सिर्फ किसको, चीन को बीट करके भारत जो है नंबर 1 जनसंख्या के मामलों में पहला देश बन चुका है। लेकिन बुक के हिसाब से देखा जाए तो राइट आंसर बी हो जाएगा, जो कि दूसरे पर आता है चीन के बाद में दूसरा हमारा भारत है, जो कि जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में भारत का पहला क्या है, पहला तो चीन का, दूसरा भारत का स्थान है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न देखिए 35 नंबर प्रश्न पूछा गया है, सन 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की संपूर्ण ब्रैकेट में देखिए कुल जनसंख्या है कितना है। यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों में से आपका एक राइट आंसर सही है। तो फिलहाल जो आपका 35 है इनमें से आपका सी हो जाएगा राइट आंसर। याद रखिएगा एक एक सौ इक्कीस करोड़ क्या है, एक सौ इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हज़ार नौ सौ सतहत्तर क्या है जनसंख्या 2011 के अनुसार क्या है कुल जनसंख्या थी एक सौ इक्कीस करोड़ आठ लाख चौवन हज़ार नौ सौ सतहत्तर, याद याद रखिएगा 2011 की जनगणना के अनुसार। तो 35 का सी राइट आंसर हो जाएगा। 36 नंबर प्रश्न देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए प्रश्न पूछा गया है, an essay on the principle of population पुस्तक के लेखक कौन है। देखिए आपका बोर्ड एग्जाम में जैसा कि मैंने बताया पुस्तक का नाम ज़्यादा पूछा जाता है, तो आपको क्या है डिस्क्रिप्शन में भी, भी मैं लिंक दे दूंगा उस पुस्तक का, तो आप इसकी वीडियो के बाद में जाकर देख सकते हैं इंपॉर्टेंट पुस्तक और उसके लेखक का नाम। हमने Sociology की जितने भी इंपॉर्टेंट पुस्तक और उसके लेखक का नाम उसमें हमने कवर किया है, तो जाकर देख लीजिएगा। तो फिलहाल 36 नंबर जो प्रश्न है, an essay on the principle of population जो पुस्तक के लेखक हैं, फिलहाल आपके राइट आंसर हो जाएंगे माल्थस, यानी ए सही विकल्प हो जाएगा। 37 नंबर प्रश्न देखिए, जाति एवं वर्ग में कौन सा गुण समान है? ए आपका श्रेणी क्रम, बी उपलब्धि, सी जन्मजात सदस्यता या डी इनमें से नहीं। क्या है? इनमें से नहीं। तो फिलहाल जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, श्रेणी क्रम हो जाएगा, जो कि जात एवं वर्ग में कौन सा गुण क्या है समान है, वो श्रेणी क्रम ही है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, 38 नंबर प्रश्न, कास्ट एंड सोशल, यहाँ पर देखिए क्या है, कास्ट एंड सोशल स्टेटिफिकेशन, क्या है stratification among Muslim in India के लेखक हैं इम्तियाज अहमद, जी एस घुरिये, राधा कमल मुखर्जी या डी सोरोकिन। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका कौन हो जाएंगे, इम्तियाज अहमद जी हो जाएंगे राइट आंसर। 39 नंबर प्रश्न है, सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन है? ज्योतिबा फूले, अंबेडकर जी, कौन अंबेडकर जी? अंबेडकर जी, राधा, यहाँ पर कौन है? राधा नहीं, सॉरी, रामा स्वामी जी या जी एन अन्नादुर्रे। तो जो सत्यशोधक समाज के जो संस्थापक हैं याद रखिएगा ज्योतिबा फूले हो जाएंगे, ज्योतिबा फूले जी हो जाएंगे सत्यशोधक समाज के संस्थापक यही हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या है, 40 नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्कृति की विशेषता नहीं है? क्या है, कौन सी संस्कृति की विशेषता जो है नहीं है, क्या कौन सी नहीं है? ए आ-, आपका अधिव्यक्तिक या बी अनुकूलशीलता, क्या है अनुकूलनशीलता, सी सामाजिक गुण या डी जैविक उत्तराधिकार। तो यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, जैविक उत्तराधिकार हो जाएगा राइट आंसर। 41 नंबर क्वेश्चन देखिए, उदारीकरण का संबंध है, आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसी तरीके से आपका चार ऑप्शन दिया जाएगा बोर्ड एग्जाम में, और इसी तरीके से आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपके बुक में भी दिया होता है और बहुविकल्पीय प्रश्न आपके क्वेश्चन बैंक में भी दिया होता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा तैयार कीजिए। और मैं जितने बताता हूँ इतना ही आप तैयार कर लेते हैं तो आपका 10 नंबर कोई भी नहीं काट सकता, ये मेरी गारंटी है। तो यहाँ पर आपका जो 41 नंबर प्रश्न है इसमें भी आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, आर्थिक नीतिगत निर्णयों से। 42 नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, राज्य एक ऐसा निकाय होता है, जो एक विशेष क्षेत्र में क्या है, विधि समस्त एकाधिकार को सफलतापूर्वक दावा करता है, दावा करता है। ये कथन है। यहाँ पर आप देखिए एक प्रकार से कथन पूछा गया है और ये कथन किनका है, ये कथन आपका हो जाएगा मैक्स वेबर का। क्या पूछा गया है कि एक राज्य ऐसा निकाय होता है, एक राज्य ऐसा निकाय होता है जो एक विशेष क्षेत्र में विधि समस्त एकाधिकार का सफलतापूर्वक जो दावा करता है, और ये कथन है किनका है, तो ये मैक्स वेबर जी का है कथन। तिरालीस नंबर प्रश्न देखिए, क्षेत्रवाद के प्रबल होने का क्या कारण है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है और ये आपके पिछले साल के बोर्ड एग्जाम में भी पूछा गया था जो Sociology में था, क्षेत्रवाद के प्रबल होने का कारण। तो फिलहाल जो इसका कारण एक ही बताया जा रहा है, कौन सा कारण है, इनमें से ये सभी, यानी आपका भाषाई प्रेम भी हो जाएगा, असंतुलित आर्थिक विकास भी हो जाएगा, सामाजिक अन्याय और पिछड़ापन हो जाएगा, इनमें से यानी यानी ये तीनों सही है, यानी डी राइट आंसर हो जाएगा। चौवालीस नंबर प्रश्न देखिए, देखिए ब्रैकेट में आप डॉट डॉट देख सकते हैं, तो इसमें आपका है राइट आंसर फ्लिप करेंगे तो इसका आंसर क्या है, सटीक बैठ जाएगा। तो जो चौवालीस नंबर प्रश्न देखिए क्या है, प्रणाली के अंतर्गत समानता निर्धारित प्रश्नों को अपेक्षाकृत बड़ी संख्या में लोगों से पूछा जाता है। अब किसके, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चारों में से आपका एक राइट आंसर हो जाएगा, यानी ए सही विकल्प हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हम लिख देंगे, क्या लिख देंगे, सर्वेक्षण, मैं लिख देता हूँ। देखिए सर्वेक्षण प्रणाली के अंतर्गत समानता निर्धारित प्रश्नों को अपेक्षाकृत बड़ी संख्या में लोगों से क्या है, पूछा जाता है। तो ये आपका सटीक आंसर बैठ चुका है, चौवालीस नंबर प्रश्न। ऐसा भी प्रश्न आपका बोर्ड एग्जाम में पूछा भी जा सकता है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या है, पैंतालीस नंबर प्रश्न देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया, पैंतालीस नंबर प्रश्न, संयुक्त परिवार और क्या है, संयुक्त परिवार पर औद्योगिकरण एवं नगरीकरण के प्रभाव का अध्ययन किसने किया है। तो जो अध्ययन है भैया ये किसने किया है, ए यहाँ पर हो जाएगा के एम कापड़िया, क्या है, के एम कपाड़िया हो जाएंगे। लेकिन जो गूगल में बता रहा था गोरे बता रहा था, कौन, एम एम एस गोरे बता रहा था, लेकिन फिलहाल जो इसका राइट आंसर बुक में बता रहा था तो मैं बुक वाला ही प्रेफर कर रहा हूँ। आपके हिसाब से जो गूगल वाला है सही है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, आधुनिकीकरण के क्या परिणाम हैं, नए वर्गों का उदय, बी साक्षरता में वृद्धि, सी रोजगार में वृद्धि या डी ये सभी। तो जो छियालीस है इनमें से डी यानी ये सभी हो जाएंगे। क्या है, आधुनिकीकरण का परिणाम नए वर्गों का उदय भी हो सकता है, साक्षरता में वृद्धि भी, रोजगार में वृद्धि भी। तो छियालीस का डी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में देखिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था अस्तित्व में आई? बयालीसवें, बहत्तरवें, तिहत्तरवें या चौहत्तरवें? तो यहाँ पर आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तिहत्तरवें हो जाएंगे, जो कि संविधान संशोधन हो, क्या है, संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था तिहत्तरवें में अस्तित्व में आई, तिहत्तरवें संविधान संशोधन में। तो सैंतालीस का आपका सी विकल्प सही है। उसके बाद में देखिए अड़तालीस नंबर प्रश्न, पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना किस सन में हुई? उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ उन्यासी या उन्नीस सौ बहत्तर में? तो बताइए सही आंसर इसका उन्नीस सौ उनसठ हो जाएगा राइट आंसर। उनचास नंबर प्रश्न देखिए, बंधुआ मजदूरी को किस राज्य में हलपति कहा जाता है? देखिए जो हलपति है ये आपका अति लघु उत्तरीय भी प्रश्न पूछा जाएगा, जो कि आपके सोशियोलॉजी में तीन नंबर का पूछा जाता है, तो इसको भी तैयार कर लीजिएगा। और इसका भी प्रश्न का आंसर हमने बता दिया है। यानी जो मैं सोशियोलॉजी की तैयारी है मैं पूर्ण रूप से बहुत ही ज़बरदस्त करा रहा हूँ। लाइक आपके बहुविकल्पीय प्रश्न तो मैं तैयार करा ही रहा हूँ, आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न सहित तैयार करा रहा हूँ, लघु उत्तरीय भी प्रश्न सहित उत्तर तैयार करा रहा हूँ और विस्तृत उत्तरीय प्रश्न सहित तैयार करा रहा हूँ। और यदि आपने इंपॉर्टेंट टॉपिक वाला वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को दे, देखने के बाद में वो वीडियो भी देख लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो फिलहाल जो आपका उनचास नंबर प्रश्न है, इनमें से आपका डी हो जाएगा, गुजरात हो जाएगा, जो कि बंधुआ मजदूर को किस नाम क्या है, किस राज्य में हलपति कहा जाता है, तो वो आपका कौन सा राज्य हो जाएगा, गुजरात हो जाएगा। उसके बाद में देखिए अगला प्रश्न, देखिए पचास नंबर है, निम्नलिखित क्या है, सॉरी निम्नांकित में से क्या, निम्नांकित में क्या ग्रामीण समाज की विशेषता नहीं है? यानी ग्रामीण समाज की क्या विशेषता नहीं है? कृषि, एकरूपता, गतिशीलता या प्राथमिक। तो यहाँ पर फिलहाल जो आपका सी राइट आंसर हो जाएगा, गतिशीलता हो जाएगा, जो कि क्या है, ग्रामीण समाज क्या है, ग्रामीण समाज की विशेषता नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं पचास महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने बताया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपने क्या है हमारे सोशियोलॉजी का इंपॉर्टेंट टॉपिक वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, हमारे चैनल पर मौजूद है। और देखिए सोशियोलॉजी का मैं हर एक सब्जेक्ट का प्लेलिस्ट बनाया हूँ, जितने भी आपके तैयारी यानी इस बार के बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए इंपॉर्टेंट है उतने मैंने प्लेलिस्ट बना दिया हर चैनल को। यदि आप उतना वीडियो देख लेते हैं और उसको तैयार करा लेते हैं तो 95% लाने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता, ये मेरी गारंटी है। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में हमने 50 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों के बारे में आप लोगों को बताया है। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगे। आज के इस वीडियो के लिए इतना ही था स्टूडेंट, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ कुछ नया लेकर। तब तक के लिए जय हिंद।